वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं किस तरीके से आप यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2023 का ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। तो फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको आना है हमारी वेबसाइट governmentjobcentre.com पर। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दिया गया है। क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको लेटेस्ट जॉब के सेक्शन में आना, जो कि यहाँ पर आपको मिलेगा राइट साइड में। आपको क्लिक करना है यहाँ पर। अब यहाँ पर आप सब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह पहले समझते हैं तो कोई मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। वैसे मैं इसका जल्द ही डिटेल्ड एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं पूरे नोटिफिकेशन को एनालिसिस कर दूंगा, तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर के आपको यहाँ पर मिल जाएगा, तो उसको आप लोग देख लेना अगर ज़रूरत हो तो, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए, अप्लाई ऑनलाइन। आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करेंगे फर्स्ट वाले लिंक पे। इसके बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे इस पेज पर। अब यहाँ पर सबसे ऊपर ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा पीसीएस का। ये देखिए दो नोटिफिकेशन करंट में चल रहे हैं। सबसे ऊपर वाला पीसीएस का है। यहाँ पर देखिए अप्लाई का बटन मिलेगा आपको, इस बटन पे सिंपल से आपको क्लिक कर देना है अप्लाई पे। इसके बाद इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर सारी चीज़ें दी गई हैं, पीसीएस एग्जामिनेशन और यहाँ पर वेतनमान वगैरह का दिया गया, एज 21 से 40, पद 173 अभी हैं और जो भी सामान्य स्नातक वाले अभ्यर्थी हैं वो आवेदन कर सकते हैं। आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। आपको बता दूं, इस अभी प्री को फॉर्म भरने के लिए आपको ओटीआर की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आप बिना ओटीआर के फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन हाँ, इसका जब मेंस आएगा तो उसमें ओटीआर की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि 1 अप्रैल 2023 के बाद जो भी वैकेंसी आएगी उसमें ओटीआर कंपलसरी किया गया है। अब यहाँ पर पूछ रहा है क्या आपने कभी लोक सेवा आयोग का फॉर्म भरा है? अगर भरा है तो आपको यस करना है, नहीं भरा तो यहाँ पर नो कर देना है, ठीक है। लेकिन जब यस करेंगे तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर या या रजिस्ट्रेशन नंबर आपसे पूछेगा, वो आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। नहीं मालूम है तो उसको मतलब ट्रैक भी कर सकते हैं। मैं सिंपल सा नो कर देता हूँ क्योंकि मुझे सारी चीज़ें आपको भर के बतानी है। आई एक्सेप्ट पे यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इस तरीके से पेज आपके सामने आ जाएगा पीसीएस का। यहाँ पर आपको कैंडिडेट का नाम डालना है, according to high school, mister, Mrs, Kumari, doctor, engineer, ये आपको शुरुआत में टाइटल नहीं लगाने हैं। यहाँ पर आपको फादर्स नेम डालना है, यहाँ पर आपको मदर्स नेम डालना है। इसके बाद यहाँ से आपको डेट ऑफ बर्थ चुनना है, डेट, मंथ और ईयर, जो भी आपका वो चीज़ें यहाँ पर आपको चुननी है। मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है आपको, मोबाइल नंबर आपका चालू होना चाहिए। ईमेल एड्रेस, सही सही ईमेल एड्रेस डालना आपको, क्योंकि जो भी कम्युनिकेशन होगा वो ईमेल आईडी के थ्रू होगा, वो यहाँ पर लगेगा आपको। जेंडर मेल फीमेल यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको मैरिड या अनमैरिड सेलेक्ट करना है, यस या नो, जो भी स्थिति आपके ऊपर लागू होती है वो यहाँ पर करना है। क्या आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं? हैं तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। अगर आप यस कर देंगे तो आपके सामने कुछ विकल्प और आ जाएंगे। क्या आप फ्रीडम फाइटर हैं डिपेंडेंट उनके, तो नो, अगर हैं तो यस करना है। एक्स आर्मी पर्सन हैं क्या, तो अगर हैं तो यस करना है। और फिजिकली हैंडीकैप्ड उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं, अगर हैं तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। आपको जो आपके ऊपर लागू होता है उस हिसाब से आपको करना है, ठीक है। इसके बाद स्किल्ड प्लेयर आप यूपी के हैं या नहीं है, अगर हैं तो यस करना है, नहीं है तो नो करना है। इसके बाद कैटेगरी पूछ रहा है, general, E W S, O B C, S C, S T, जो कैटेगरी आपकी हो वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद पूछ रहा है क्या आप वर्तमान में स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, तो एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पर यस करना है, नहीं है तो नो करना है आपको, ठीक है। अगर देखिए आपने यस किया यहाँ पर तो पूछेगा कि आप सर्विस ड्यूरेशन आपकी क्या है, कितने साल की आपकी सर्विस हो गई, उसको यहाँ पर आपको सिंपल सा डालना है, नहीं तो सिंपल सा यहाँ पर आपको नो कर देना है तो नहीं डालना पड़ेगा। तो आप अगर जॉब में हैं स्टेट गवर्नमेंट की तो यहाँ पर आपको यस करना ही है, ठीक है। इसके बाद होम स्टेट क्या है, उत्तर प्रदेश से हैं या उत्तर प्रदेश के बाहर के हैं, तो वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। होम डिस्ट्रिक्ट क्या है आपका, जो आपके ऊपर लागू होता है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके बाद क्या आपको लोक सेवा आयोग ने कभी डिबार किया परीक्षाओं से, तो यहाँ पर आपको नो करना है। अब यहाँ पर नीचे आएंगे तो ये देखिए पूछ रहा है हाई स्कूल की डिटेल्स, बोर्ड का नाम भरना है आपको। अगर आप यूपी बोर्ड से हो तो यहाँ पर नीचे आइएगा तो मिलेगा आपको एक ऑप्शन मिलेगा, मैं आपको बताता हूँ क्या ऑप्शन है। यहाँ देखिए होगा कहीं, ए, Uttar Pradesh board of secondary education से करके कुछ होगा, देखो यहाँ पर, ठीक है। अगर आपका कोई बोर्ड यहाँ पर मेंशन नहीं है तो यहाँ पर सिंपल सा आप अदर बोर्ड पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं देख लेता हूँ कहाँ पर है, तो ये देखिए यहाँ पर है Uttar Pradesh board of high school intermediate education, यही है यूपी बोर्ड, इसको आपको क्लिक करना रहेगा जो यूपी बोर्ड वाले हैं। कब पास किया, ये पासिंग ईयर यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, जब आपने पास किया हो। हाई स्कूल का रोल नंबर यहाँ पर डालना है। इवेलुएशन कैसा है, मार्क्स है, परसेंटेज है, ग्रेड है, सीजीपीए है। तो यूपी बोर्ड में तो मार्क्स चलता है, बाकी अदर बोर्ड वाले अपना देख लें आपके में क्या है। ऑब्टेन्ड मार्क्स यहाँ पर आपको डालने हैं, जो भी आपके ऑब्टेन्ड मार्क्स हैं, कितने आपको मार्क्स मिले तो वो यहाँ पर आपको डालना है टोटल में, टोटल, ठीक है। टोटल में यहाँ पर आपका 600 रहेगा और परसेंटेज ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके दे देगा यहाँ पर, ठीक है। देखिए आ चुका है। इसी तरीके से इंटर में आपको यहाँ पर भरना सारी डिटेल्स, ठीक है। और इसके बाद आगे जाएंगे तो यहाँ पर फिर आपको सेलेक्ट मतलब कब किया है आपने, सन यहाँ पर भरना पड़ेगा।
इसके बाद इंटर का रोल नंबर और इंटर में क्या है, मार्क्स है या सी जी पी ए है, क्या है, जो भी है। यूपी बोर्ड वाले यहाँ पर मार्क्स भरेंगे। ऑब्टेंड में जो भी ये मार्क्स आपके हैं वो यहाँ भरेंगे। मैक्सिमम मार्क्स जितना आपने टोटल आपका मार्क्स रहा है वो आपको यहाँ भरना है। इंटर में 500 रहता है तो 500 भरेंगे आप यहाँ पे। इसके बाद परसेंटेज ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके दे देगा यहाँ पर। इसके बाद ग्रेजुएशन की डिटेल्स पे आते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर सिंपल सा आप बताया गया कि bachelor degree from any recognise university up to the last date of receipt of application, ठीक है। तो आपके पास ये होनी चाहिए करंट में, आपको यस करना है यहाँ पर। अगर आप अपियरिंग में हो तो इसका फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। आपके पास मौजूदा स्थिति में या इसका एप्लीकेशन के लास्ट डेट तक आपके पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आपने यस कर दिया। आप देखो यहाँ पर कुछ डिटेल्स आगे नहीं भरी जा रही हैं, ठीक है। हालांकि यहाँ पर ऑप्शन आना चाहिए लेकिन यहाँ पर कोई ऑप्शन आ नहीं रहा है तो छोड़ दो आप, नहीं आ रहा तो परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देखिए सारा फॉर्म भर लेने के बाद यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालना है जो यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद वैलिडेट एंड प्रीव्यू पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, इसके बाद ये देखिए भरा भरा है फॉर्म आपके पास आ चुका है। सिंपल से यहाँ पर आपको चेक कर लेना, इसके बाद चेक बॉक्स पे क्लिक करना है, ठीक है। चेक बॉक्स पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर नीचे आपको आना है और यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन का एक बटन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपका जो रजिस्ट्रेशन वाला पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, हमारे पास ये रजिस्ट्रेशन स्लिप आ चुकी है। यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल चुका है, इसको यहाँ पर हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद इसको हम इसका रजिस्ट्रेशन स्लिप जो है प्रिंट भी कर लेते हैं। देखिए रजिस्ट्रेशन स्लिप प्रिंट हो चुकी है। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो सारा डिटेल्स आपको भरा भरा मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको फीस पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो लिखा है click here to pay the required fee, ठीक है। तो यहाँ से अब हम क्लिक करते हैं फीस पेमेंट पर। देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं, चाहे तो आप तुरंत फीस पेमेंट कर सकते हैं या अगर बाद में फीस पेमेंट करना हो तो वेबसाइट पर हमने डायरेक्ट लिंक दिया यहाँ पर पे एग्जामिनेशन फी, यहाँ पे क्लिक करके आप जा सकते हैं वेबसाइट पर। और यहाँ पर देखो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा जो भी आपको मिला था, डेट ऑफ बर्थ डालना है, कैप्चा कोड डालना है और यहाँ से भी फीस पेमेंट आप बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है। दोनों ऑप्शन मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। अब यहाँ पर हम चलते हैं इस वाले ऑप्शन पे, अपना यहीं से डायरेक्टली पे कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने क्लिक कर लिया। अब ये पूछ रहा है अब अपनी डिटेल्स चेक कर लीजिए। हमने कहा हाँ ठीक है, हमने सब कुछ चेक कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कर देते हैं नो। जैसे नो कर देंगे अब देखिए एक नया पेज आपके सामने आएगा, ये एस बी आई का मॉप्स वाला पेज है ये। यहाँ पर आपको बॉक्स बना, इस पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर फी डिपोजिशन पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अब हम फीस पेमेंट करेंगे। कई सारे मोड यहाँ पर होते हैं, ऑनलाइन में नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड, बहुत सारे ऑप्शन देखो यहाँ पर हैं। तो किसी भी एक मोड से यहाँ पर आपको फीस पेमेंट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर हम चुन लेते हैं एसबीआई नेट बैंकिंग। बाकी आप वॉलेट के थ्रू, यूपीआई के थ्रू भी फीस पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भी सुविधा नहीं है तो आप कैश या चेक के साथ भी फीस पेमेंट कर सकते हैं ब्रांच में जा कर के। तो बहुत सारे आपके पास ऑप्शन यहाँ पर रहते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है और ये हमारे पास देखिए रेफरेंस नंबर भी आ चुका है, यही मेन रेफरेंस नंबर है, ठीक है। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं। बाकी आपको अभी एक्नॉलेजमेंट स्लिप भी मिलेगी, उसको आपको प्रिंट कर लेना। ये देखो स्लिप आ चुकी है, तो यहाँ पर हम प्रिंट कर लेते हैं। कई बार जो है तुरंत मतलब फॉर्म नहीं भर पाता है तो हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है रेफरेंस नंबर की, तो इसको हम प्रिंट कर लेते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहीं पर प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन का मैसेज आ रहा है, तो यहाँ पर हम क्लिक करके अपने फॉर्म को जो है फाइनल सबमिट करेंगे। आपको बता दें फाइनल सबमिट करने के जो लास्ट डेट आपके लिए दी गई है वो यहाँ पर 6 अप्रैल दे दी गई है, ठीक है। 6 अप्रैल तक आप फॉर्म सबमिट कर सकते हैं और 3 अप्रैल फीस पेमेंट की डेट है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से आ गया, फीस की डिटेल्स आ चुकी हैं। अब यहाँ पर क्लिक here to proceed पे हम क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमें फ़ोटो और साइन जो है अपलोड करने हैं। फ़ोटो साइन का यहाँ पर एक फॉर्मेट बताया गया है, इसको बहुत केयरफुली ध्यान देना है आपको। फ़ोटो की जो हाइट है वो साढ़े तीन बाई साढ़े चार सेंटीमीटर की होनी चाहिए। फ़ोटो जो है पैंतीस के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और जे डॉट जे पी ई जी या डॉट जे पी जी एक्सटेंशन ही आपको यहाँ पर प्रयोग करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को बहुत ही केयरफुली आपको ध्यान देना है यहाँ पर। तो यहाँ पर सिंपल सा देखिए आपको सेलेक्ट कलर्ड फोटो ये बटन दी गई है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब देखिए कंप्यूटर से इस तरीके से फोटो आपको अपलोड करना है। यहाँ पर लिखा होगा सेव फोटो डाटा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखिए फ़ोटो हमारी अगर सब कुछ सही होगा तो आ जाएगी। देखिए फ़ोटो हमारी आ चुकी है यहाँ पर, ठीक है। फ़ोटो का साइज आपको ध्यान देना है कि 35 के बी से फ़ोटो आपकी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और जो यहाँ पर डायमेंशंस बताए गए हैं उनको आपको ध्यान देना है यहाँ पर, ठीक है। और सिग्नेचर के लिए देखिए बताया गया कि साढ़े तीन सेंटीमीटर की इसकी लेंथ होनी चाहिए और जो इसकी हाइट है या कहें विड्थ है वो डेढ़ सेंटीमीटर की होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम क्लिक करके अब साइन को अपना अपलोड करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा फ़ोटो और साइन आसानी से जो है यहाँ पर अपलोड हो चुका है और यहाँ पर लिख करके आ गया सिग्नेचर इमेजेस अपलोडेड सक्सेसफुली। इतना सब कुछ होने के बाद नीचे आपको यहाँ पर सिंपल सा कैप्चा कोड फिल करना है। कैप्चा कोड जैसे ही फिल कर देंगे उसके बाद यहाँ पर आपको बटन मिलेगा प्रोसीड फॉर फाइनल सबमिशन, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसके ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक नया पेज आपके सामने खुलेगा डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म का, ठीक है। तो अब देखिए ये डिटेल्ड फॉर्म यहाँ पर खुल करके आ चुका है। आपको सिंपल सा इस बॉक्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए पूरा फॉर्म भर करके आ चुका है। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर आपको अलग से भरनी पड़ेंगी। क्या भरनी है, ये मेन चीज़ें हैं। देखिए अभी हमने जो भरा था कि हमारा ग्रेजुएशन है, ठीक है। अब यहाँ पर बोला कि आपका पोस्ट ग्रेजुएशन भी है, तो हम यहाँ कहेंगे यस हमारा पोस्ट ग्रेजुएशन भी है, ठीक है। अब यहाँ पर ग्रेजुएशन में आपको सब्जेक्ट की डिटेल्स देनी है। बहुत ही केयरफुली इस चीज़ को समझना है आपको और अच्छे से भरना है। थोड़ा सा गलती होगी तो आप दिक्कत में आ सकते हैं। मैं फिजिक्स रहा है, फिजिक्स में क्लिक कर लेता हूँ और जो चीज़ यहाँ पर टिक करेंगे वो यहाँ पर सेलेक्ट होकर के इस राइट साइड में आ जाएगी। यहाँ पर ये देखो फिजिक्स आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद ग्रेजुएशन में हमने पढ़ा है केमिस्ट्री, तो देखते हैं केमिस्ट्री है या नहीं है। तो ये इधर देखिए राइट साइड में केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री पे क्लिक कर लेते हैं। देखिए दो आ चुके हैं और यहाँ पर हमारा मैथ्स भी रहा है, तो मैथ्स देखते हैं यहाँ पर कहाँ है, तो मैथमेटिक्स ही है। तो ये देखो हमने यहाँ पर टिक कर दिया। जो चीज़ें आपने ग्रेजुएशन में पढ़ी हैं तीनों सब्जेक्ट यहाँ पर आपको फिल करने हैं। तो ये देखिए हमारा तीन सब्जेक्ट इधर टिक किया लेफ्ट वाले पैनल पे और राइट साइड वाले पैनल पे देखो ये आ चुकी हैं। ये देखिए ये हमने टिक किया, ये यहाँ दिखा रहा है और सेलेक्ट आपको इस तरफ से करना है, ठीक है। सेम टू सेम इधर पीजी के सब्जेक्ट, पीजी की सब्जेक्ट की लिस्ट आपको यहाँ पर मिलेगी और जो टिक करेंगे वो आपका इस साइड भर करके आ जाएगा। बाई चांस कुछ गलत हो जाता है तो यहाँ पर रीसेट चॉइस का भी देखो बटन दिया गया है, इधर भी है और इधर भी है। तो इन चीज इससे आप रीसेट कर सकते हैं, दोबारा से चॉइस कर सकते हैं, ठीक है। अब पूछ रहा है पीजी में आपने कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा है, तो पीजी हमारा फिजिक्स से है, तो यहाँ पर हम फिजिक्स पर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। ये इसलिए भरवा रहा है क्योंकि अगर स्पेसिफिक सब्जेक्ट आपके हैं तो कुछ पद एक्स्ट्रा होते हैं। भाई कॉमन पद तो सबको मिलते ही मिलते हैं, कुछ पद एक्स्ट्रा वाले होते हैं तो वो इसके लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पर भरवा रहा है। तो अगर इनमें से आप किसी पद के लिए एलिजिबल हैं तो आपको टिक करना है इसमें भी, अगर नहीं एलिजिबल है तो नहीं टिक करना है। अब सबके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर लिखा हुआ है। सब रजिस्ट्रार के लिए बोल रहा है विधि स्नातक लॉ ग्रेजुएट, तो हमारे पास है नहीं यहाँ है तो हम इसमें नो रहने देंगे, ठीक है। इसके बाद असिस्टेंट लेबर कमिश्नर, इसमें बोल रहा है अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र या समाज कार्य, इनमें आपने जो परास्नातक उपाधि प्राप्त किया हो, तो ये भी हमारे सब्जेक्ट नहीं है, इस वजह से यहाँ पर हम नो रहने देंगे। अगर गलती से आप यहाँ पर यस कर देते हैं और बाद में आपका चयन भी हो जाता है इस पद के लिए, तो जब आपका डीवी होगा तो वहाँ पर आपको बाहर कर दिया जाएगा, क्योंकि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं थे, फिर भी आपने जानबूझ करके ये भरा। तो इस चीज़ को समझिएगा बहुत ही। इसके बाद बोला assistant controller legal measurement grade three grade two, इसके लिए बोला गया यहाँ पर देखिए बोला गया है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से आपने जो है भौतिकी में उपाधि लिया हो, ठीक है, यानी फिजिक्स में आपने ग्रेजुएशन किया तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। तो हमारा फिजिक्स में ग्रेजुएशन तो है ही है, तो इसमें हम यहाँ पर यस करेंगे क्योंकि हम इस पद के लिए एलिजिबल हैं। इसी तरीके से लॉ ऑफिसर, इसके लिए हम एलिजिबल नहीं है। फिर टेक्निकल असिस्टेंट जियोलॉजी, इसके लिए भी हम एलिजिबल नहीं है। सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर मेंशन है, आप अच्छे से पढ़िएगा और इसके बाद ही यस या नो करिएगा, ठीक है। इसके बाद प्राविधिक सहायक भूभौतिकी, इसके लिए भी हम एलिजिबल नहीं है, ठीक है। इसके लिए बोला गया है कि भूभौतिकी में आपने जो है वो पीजी किया हो, तो हमारे पास ये तो है नहीं। इसके बाद टैक्स असेसमेंट ऑफिसर, इसमें जो है कॉमर्स मांगा गया है कि बैचलर्स डिग्री, मतलब जो कॉमर्स वाले हैं या अर्थशास्त्र जिन्होंने ग्रेजुएशन किया हुआ है, पचपन परसेंट अंक हैं, तो वो लोग इसको भरेंगे, यहाँ पर यस करेंगे। तो हम इसमें से केवल एक ही पद के लिए एलिजिबल हैं, वो भी ये वाला assistant controller legal measurement grade two, जो भी बीएससी पीसीएम वाले हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और जो फिजिक्स में एमएससी की है मैं उनकी बात कर रहा हूँ। बाकी अपने हिसाब से आप लोग देख लेना क्या आप इसके लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, ठीक है, उस हिसाब से यस या नो करना है। अब पूछ रहा है क्या आपको हिंदी देवनागरी लिपि में आती है, तो हम कहेंगे भाई आती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर एड्रेस भरना है, परमानेंट एड्रेस इधर भरना है और करस्पॉन्डेंस एड्रेस इधर भरना है। तो अगर आप किसी विलेज से संबंधित यहाँ पर विलेज का नाम भर सकते हैं या फादर के नेम भी भर सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर अपने पिताजी का नाम भी डाल सकते हैं जरूरत के अनुसार। यहाँ पर विलेज भरना है, यहाँ पर पोस्ट भरना है, यहाँ पर सिटी नेम भरना है, यहाँ पर स्टेट आपको सेलेक्ट करना है। और इसके बाद यहाँ पर देखिए फिर डिस्ट्रिक्ट खुलेंगे, डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप संबंधित हैं। इसके बाद पिन कोड यहाँ पर आपको डालना है और अगर आपके दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है, तो दोनों तरफ ये ऑटोमेटिक फिल हो करके इधर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने सारा कुछ भर लिया हुआ है। अब यहाँ पर I accept the following declaration यहाँ पर टिक करना है आपको, यस करना है। यस करने के बाद यहाँ पर कुछ टर्म्स कंडीशंस लिखी, इनको पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो सिंपल सा कैप्चा कोड लिखा है, इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। तो मैं डाल देता हूँ three G Q C W डाल दिया। प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करेंगे एक बार। अब यहाँ पर आपके सामने पूरा फॉर्म भरा भराया आ जाएगा। इत्मीनान से आप इसको चेक कर लो, ठीक है। और इसके बाद सबमिट फाइनल एप्लीकेशन पे क्लिक कर दो। तो इस तरीके से यहाँ पर देखो फाइनल जो है हमारा फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर हम डाउनलोड कर लेते हैं कंप्लीट फॉर्म को, जिससे बाद में ज़रूरत पड़े तो इसको हम प्रेजेंट कर पाएँ। आपको बताना चाहेंगे अगर आप यूपीपीसीएस की अच्छी तैयारी करना चाहते हैं, इसके previous year paper online test series प्राप्त करना चाहते हैं, तो इसी आर्टिकल पर यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा UPPCS PYQ and test series. जैसे यहाँ पर क्लिक कर देंगे आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे।
यहाँ पर देखिए आपको mock test, previous year paper, topic wise test सारा कुछ मिल जाएगा, करंट अफेयर वगैरह भी मिल जाएगा। नाममात्र शुल्क में इनको आप एक्सेस कर सकते हैं। फ्री डेमो वगैरह दिए गए हैं। कोई भी दिक्कत होती है तो यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर दिया गया, यहाँ पर हमें कॉल कर सकते हैं, या फिर हमारा डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, आप ये हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है। और हमारे इस चैनल को लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।